Hello to all, welcome to Learner Sarthi. तो स्टार्ट करेंगे आज की क्लास को और बात करेंगे UPPCL Assistant Accountant के प्रीवियस ईयर पेपर की। लास्ट क्लास में हमने पार्ट वन कंप्यूटर नॉलेज के पच्चीस क्वेश्चन कंप्लीट किए थे और आज की क्लास में कंटिन्यू करेंगे बाकी बचे हुए पच्चीस क्वेश्चंस को। तो अगर आपने प्रीवियस क्लास नहीं देखी है तो ऊपर आई बटन में लिंक है, वहाँ से देख सकते हो या फिर प्लेलिस्ट में जाके भी देख सकते हो। ठीक है, अब यहाँ पे क्लास को स्टार्ट करने से पहले एक बात है कि कल आपकी है डेट फिफ्थ अक्टूबर। कल से हम क्या स्टार्ट करने वाले हैं, कल से आपको मिलेगी daily classes except Sunday, daily classes for part one, for part one computer knowledge. और ये जो क्लास होगी ना, ये आपको किस किस एग्जाम में हेल्प देगी, देखो यहाँ पे UPPCL ARO में आपको हेल्प मिल जाएगी, Camp Assistant में हेल्प मिल जाएगी, Assistant Accountant में हेल्प मिल जाएगी और इसके साथ साथ इलाहाबाद हाई कोर्ट, आप जानते हो इसकी वैकेंसी आउट हुई थी इलाहाबाद हाई कोर्ट, यहाँ पे आर ओ, ए आर ओ और इसके साथ साथ कंप्यूटर असिस्टेंट, ठीक है, इन तीनों वैकेंसी के लिए आपको कंप्यूटर नॉलेज तैयार करना पड़ेगा। तो उसमें भी आपको काफ़ी हेल्प करेगी ये वाली क्लास। ठीक है, डेली क्लास होगी संडे को छोड़ के। और यहाँ पे मैंने पेपर देखा था इलाहाबाद आर ओ ए आर ओ का, उसके अंदर ट्वेंटी क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे कंप्यूटर के, और वो क्वेश्चन काफ़ी अच्छे लेवल के हैं। ठीक है, NIELIT Olevel लेवल आप मान सकते हो। ठीक है, वो लेवल आपको देखने को मिलेगा इलाहाबाद के आर ओ ए आर ओ और कंप्यूटर असिस्टेंट के पेपर के अंदर। तो ये क्लास आपको काफ़ी हेल्प करेगी और इसके साथ साथ आपको जल्द ही जी एस की क्लास भी मिलना स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है, अब यहाँ पे हम स्टार्ट करते हैं आज के पेपर को और बात करेंगे यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स्थ क्वेश्चन की। तो हम ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन पे आते हैं पहले। हम्म तो यहाँ पे स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स के साथ। निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है यहाँ पे, तो आपको यहाँ पे गलत स्टेटमेंट बतानी है। First is congestion control protocol सुनिश्चित करते हैं कि प्रेषक प्राप्तकर्ता द्वारा डेटा प्राप्त करने की सीमा से अधिक तेजी से डेटा नहीं भेज सकता। और सेकंड क्या है, फ्लो कंट्रोल प्रोटोकॉल यह सुनिश्चित करते हैं कि प्रेषक नेटवर्क द्वारा डेटा संचारित करने की सीमा से अधिक तेजी से डेटा नहीं भेज सकता। तो यहाँ पे ये दोनों ही आपकी फॉल्स स्टेटमेंट है। अब कैसे देखो, यहाँ पे इनकी डेफिनेशंस को चेंज कर दिया गया है। जो ये डेफिनेशन है ये आपकी होती है फ्लो कंट्रोल की, जो आपको नीचे यहाँ पे लिख के दिया हुआ है फ्लो कंट्रोल, और जो सेकंड वाली है ये आपकी है कंजेशन कंट्रोल प्रोटोकॉल की डेफिनेशन। ठीक है, अब मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी किस तरीके से यहाँ पे ये होता है।
देखो, अगर बात करूं फ्लो कंट्रोल प्रोटोकॉल की, तो ये आपका इंश्योर होता है कौन से लेयर पे, डेटा लिंक लेयर पे। डेटा लिंक लेयर आपकी ओ एस I model की एक लेयर होती है। किस तरीके से हम काम करते हैं ओ एस I model में, ये डिस्कस करेंगे अपनी थ्योरी क्लास में। और अगर बात करें कंजेशन कंट्रोल प्रोटोकॉल की, तो ये आपकी ट्रांसपोर्ट लेयर पे होता है, ठीक है। तो ये आपका होता है डेटा लिंक लेयर पे, और जो हमारा कंजेशन कंट्रोल है ये हम इंश्योर करते हैं ट्रांसपोर्ट लेयर पे, ठीक है। अब यहाँ पे एक बात समझ लो क्या है। देखो, ये आपका है सेंडर, मान लो ये एक चैनल है जिसके थ्रू सेंडर रिसीवर से कम्युनिकेट कर पा रहा है, ठीक है। ये आपका क्या है, रिसीवर है। और यहाँ पे ये आपका है चैनल, चैनल बोल लो या फिर कोई मीडियम बोल लो। अब वो मीडियम वायरलेस या वायर्ड भी हो सकता है। देखो यहाँ पे क्या है, अगर सेंडर जिस स्पीड से डेटा को भेज रहा है वो अगर स्पीड रिसीवर की स्पीड से ज़्यादा हो जाएगी तो उस केस में क्या करना पड़ेगा, हमारा जो फ्लो कंट्रोल प्रोटोकॉल है उसको लगाना पड़ेगा। मतलब जिस फ्लो से सेंडर डेटा भेज रहा है उस फ्लो से रिसीवर उसे एक्सेप्ट नहीं कर पा रहा है, तो यहाँ पे हम फ्लो कंट्रोल प्रोटोकॉल का इस्तेमाल करेंगे। बहुत सारे एग्जाम्पल हैं फ्लो कंट्रोल प्रोटोकॉल के, जैसे कि sliding window protocol, go back N etcetera, ठीक है। तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि जब हम बात करेंगे रिसीवर की स्पीड अगर कम है सेंडर की स्पीड से, तो क्या हो जाएगा, वहाँ पे फ्लो कंट्रोल आपको लगाना पड़ेगा। तो यहाँ पे फर्स्ट स्टेटमेंट क्या है, देखो, प्रोटोकॉल सुनिश्चित करते हैं कि प्रेषक प्राप्तकर्ता मतलब रिसीवर द्वारा डेटा प्राप्त करने की सीमा से अधिक तेजी से डेटा नहीं भेज सकता है, ठीक है। रिसीवर जिस स्पीड से डेटा को एक्सेप्ट करता है उस स्पीड से ज़्यादा की स्पीड से सेंडर डेटा सेंड नहीं कर सकता है, तो इसे बोलते हैं फ्लो कंट्रोल। लेकिन यहाँ पे लिखा था कंजेशन कंट्रोल, तो यहाँ पे ये फॉल्स हो गया था, ठीक है। और सेकंड में लिखा हुआ है कि वो प्रोटोकॉल जो ये सुनिश्चित करते हैं कि प्रेषक नेटवर्क द्वारा डेटा संचारित करने की सीमा से अधिक तेजी से डेटा नहीं भेज सकता। मतलब देखो, जिस स्पीड से सेंडर सेंड कर रहा है डेटा, अगर वो स्पीड आपकी जो नेटवर्क है, मतलब जो आपका चैनल है, मीडियम है, उस मीडियम की स्पीड से ज़्यादा है। एक मीडियम की एक स्पीड होती है जिस स्पीड से वो डेटा को एक्सेप्ट कर सकता है और आगे ट्रांसफ़र कर सकता है, ट्रांसमिट कर सकता है। अगर वो स्पीड जिस स्पीड से वो कर सकता है उससे ज़्यादा स्पीड से सेंडर भेजेगा तो कैसे काम चलेगा, तो वहाँ पे हो जाएगा कंजेशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, ठीक है। मतलब उस केस में आपको कंजेशन कंट्रोल प्रोटोकॉल का इस्तेमाल करना पड़ेगा। और यहाँ पे इससे क्या होगा कि सेंडर जो डेटा सेंड करेगा वो आपके नेटवर्क पर कंजेशन नहीं करेगा, ट्रैफिक नहीं बढ़ाएगा, क्योंकि उससे क्या हो जाएगा, जो स्पीड है वो इक्वल हो जाएगी या फिर कम हो जाएगी, तो उससे आराम से आपका नेटवर्क उस डेटा को कैरी कर पाएगा और आगे ट्रांसमिट कर पाएगा। तो यहाँ पे दोनों स्टेटमेंट फॉल्स इसलिए हुई because यहाँ पे जो इनका जो इनकी डेफिनेशन है वो उल्टी लिखी हुई थी, ठीक है। तो यहाँ पे इसलिए फर्स्ट और सेकंड दोनों ही गलत है। तो यहाँ पे एक बात समझ लो, अगर हम बात करेंगे चैनल या फिर मीडियम की स्पीड की, उस केस में आपका कंजेशन कंट्रोल होता है, और अगर बात करेंगे रिसीवर की स्पीड की तो उस केस में आपका फ्लो कंट्रोल होगा, ठीक है। तो सेंडर की जो स्पीड होती है डेटा भेजने की वो आपकी रिसीवर की स्पीड से भी कम होनी चाहिए या फिर इक्वल, या फिर आपके चैनल या मीडियम की स्पीड से भी इक्वल या फिर कम होनी चाहिए, ज़्यादा किसी केस में नहीं हो सकती है, ठीक है, वरना क्या हो जाएगा, आपका जो कम्युनिकेशन है वो डिस्टर्ब करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे option number second is correct. अगर फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, अदरवाइज हम डिस्कस करेंगे इन्हें अपनी क्लास के अंदर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सत्ताईस की। T C P is a dash protocol whereas U D P is a dash protocol. तो लास्ट क्लास में हमने डिस्कस किया था कि टी सी पी आपका होता है कौन सा, कनेक्शन ओरिएंटेड प्रोटोकॉल, ठीक है। तो टी सी पी और यू डी पी की फुल फॉर्म भी याद कर लो और ये भी याद कर लेना कि ये किस लेयर पे काम करते हैं। तो टी सी पी यहाँ लिख रही हूँ, टी सी पी और यू डी पी दो आपके प्रोटोकॉल्स हैं जो कि वर्क करते हैं ट्रांसपोर्ट लेयर पे। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रोटोकॉल्स हैं ये, ट्रांसपोर्ट लेयर पे ये काम करते हैं। और इनकी फुल फॉर्म क्या है, टी सी पी की फुल फॉर्म होती है transmission control protocol, transmission control protocol. और यू डी पी की फुल फॉर्म क्या होती है, एक minute, just a minute, protocol. और यू डी पी की यहाँ लिख देते हैं, यू डी पी की होती है यूजर डेटाग्राम प्रोटोकॉल। तो इनकी फुल फॉर्म से भी आपको नेक्स्ट टाइम क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। अब यहाँ पे आपको एक बात और समझनी है, जो टी सी पी होता है वो आपका होता है कनेक्शन ओरिएंटेड प्रोटोकॉल। मतलब जैसे ही आप टी सी पी को यूज़ करके कम्युनिकेशन करते हो तो सेंडर और रिसीवर दोनों के बीच में पहले कनेक्शन एस्टैब्लिश किया जाता है, उसी के बाद यहाँ पे डेटा को ट्रांसमिट करना स्टार्ट करते हैं। लेकिन अगर बात करें यू डी पी की, तो यू डी पी आपका कनेक्शन लेस प्रोटोकॉल होता है, यहाँ पे कोई भी कनेक्शन एस्टैब्लिश नहीं होता है, ठीक है। और टी सी पी आपका होता है रिलायबल प्रोटोकॉल, मतलब जो आपने पैकेट्स भेजे हैं डेटा के वो पक्का श्योर है कि वो आपके रिसीवर को मिलेंगे ही मिलेंगे, कोई पैकेट बीच में लॉस नहीं होगा।
लेकिन अगर बात करें यू डी पी की, तो यू डी पी के अंदर कोई गारंटी नहीं है कि जो डेटा आप सेंड कर रहे हो वो आपका एज it is receiver पे पहुंच जाएगा। तो यहाँ पे नो रिलायबिलिटी, ठीक है। तो यहाँ पे इसका आंसर है T C P is a connection oriented protocol and U D P is a connection less protocol. तो यहाँ पे option number first is correct. तो I hope आपको यहाँ पे एक क्वेश्चन के साथ तीन चार क्वेश्चन और समझ में आ गए होंगे, ठीक है। नेक्स्ट is, यहाँ पे ये आर है ताकि आपको थोड़ी कंफ्यूजन ना हो। नेक्स्ट is देखते हैं क्या है question number twenty eight. Algorithm के निम्नलिखित गुणों में से कौन सा गुण सुनिश्चित करता है कि एल्गोरिथम के प्रत्येक चरण को ठीक से परिभाषित किया गया है और किए जाने वाले कार्य को सुस्पष्ट ढंग से निर्दिष्ट किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो जो एल्गोरिथम होती है, पहले ये समझो एल्गोरिथम होती क्या है। जो एल्गोरिथम होती है ना, यहाँ पे लिखते हैं एल्गोरिथम। एल्गोरिथम एक बेसिकली सोल्यूशन होता है, स्टेप बाय स्टेप सोल्यूशन होता है, स्टेप बाय स्टेप सोल्यूशन किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, ठीक है। तो हम स्टेप बाय स्टेप में सोल्यूशन लिखते हैं कि कैसे हम किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। किसी प्रोग्राम को बनाने से पहले सबसे पहले हम क्या करते हैं, एल्गोरिथम लिखते हैं, और एल्गोरिथम से ही आपका फ्लो चार्ट भी बनता है आगे जाके, ठीक है। बेसिकली जो फ्लो चार्ट होता है ना, वो आपका एल्गोरिथम का पिक्टोरिकल रिप्रेजेंटेशन ही होता है। तो यहाँ पूछा है कि एल्गोरिथम का ऐसा एक कौन सा फंक्शनैलिटी है जो ये कहलाती है कि जितने भी आपके स्टेप्स हैं एल्गोरिथम के, वो ढंग से परिभाषित किए जाएंगे और किए जाने वाले सारे काम को ढंग से किया जाएगा। तो इसे बोलते हैं निश्चितता, ठीक है। तो option number fourth is correct. तो इसे बोलते हैं इंग्लिश में सर्टेनिटी। क्या बोलते हैं? सर्टेनिटी, ठीक है। तो एल्गोरिथम को डिस्कस करेंगे, फ्लो चार्ट भी पढ़ेंगे अपनी क्लास के अंदर, ठीक है। तो निश्चितता। Next is question number twenty nine. Microsoft PowerPoint दो हज़ार सोलह में निम्न में से कौन सा प्रेजेंटेशन व्यू विकल्प सभी स्लाइड्स के थंबनेल को आसानी से पुनर्व्यवस्थित करने के लिए आपकी प्रेजेंटेशन में दिखाता है? देखो यहाँ बोला है माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट के बारे में। माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट आप सब लोग जानते हो कि एम एस पावर पॉइंट में हम क्या करते हैं, प्रेजेंटेशन क्रिएट करते हैं। तो यहाँ पे बोला है कि कौन सा ऐसा प्रेजेंटेशन व्यू ऑप्शन है, प्रेजेंटेशन जो इंग्लिश वाले बच्चे उनके लिए एक बार लिख देते हैं ताकि उनको आसानी हो समझने में। प्रेजेंटेशन व्यू ऑप्शन यहाँ पे पूछा हुआ है, ठीक है।
जिसमें क्या होगा, सभी स्लाइड्स के थंबनेल को आसानी से पुनः व्यवस्थित करने के लिए आपकी प्रेजेंटेशन में दिखाता है, तो उसे बोलते हैं स्लाइड सॉर्टर व्यू। आप देखते होंगे स्लाइड सॉर्टर व्यू में क्या होता है, आपकी सारी स्लाइड्स के थंबनेल एक साथ आ जाते हैं और वहाँ पे आप चाहो तो उन्हें ऊपर नीचे कहीं पे भी शिफ्ट कर सकते हो, ठीक है। तो उसे बोलते हैं स्लाइड सॉर्टर व्यू, ठीक है। एक ऐसा व्यू जहाँ पे आपकी सभी स्लाइड्स के थंबनेल को दिखाया जाता है, जिसमें अगर आप चाहो तो उन्हें अच्छे से अरेंज कर सकते हो। अगर किसी स्लाइड को आपको नंबर चेंज करना है, जो फर्स्ट पे है उसको सेकंड पे करना है, जो लास्ट है उसको सेकंड लास्ट करना है, तो आप कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्टी की। एक मिनट, हम्म निम्नलिखित में से कौन एक नेटवर्क लेयर प्रोटोकॉल है? तो यहाँ पे आपसे पूछा है नेटवर्क लेयर प्रोटोकॉल। जो नेटवर्क लेयर होती है वो आपकी O S I model, open system interconnection model की होती है थर्ड लेयर, ठीक है। नेटवर्क लेयर होती है थर्ड लेयर। मैं आपको एक शॉर्ट ट्रिक दूंगी जिसके यूज से आप सारी लेयर्स को नंबर वाइज इजीली याद कर पाओगे, ठीक है। नेटवर्क लेयर, तो यहाँ पे I P, S M T P, H T T P और टी सी पी। तो I P is internet protocol, ये आपका नेटवर्क लेयर प्रोटोकॉल है। इसके अलावा S M T P is simple mail transfer protocol. इसके अलावा H T T P is hyper text transfer protocol. तो ये दोनों आपके हैं एप्लीकेशन लेयर प्रोटोकॉल, जो आपके ओ एस I model की सेवेंथ और टॉप मोस्ट लेयर कहलाती है, ठीक है, एप्लीकेशन लेयर। तो कौन सी लेयर पे कौन सा प्रोटोकॉल यूज होता है, ऐसा क्वेश्चन आपको देखने को जरूर मिलने वाला है। और टी सी पी आप जानते ही हैं कौन सी लेयर, ट्रांसपोर्ट लेयर, ठीक है। तो बचा एक ही ऑप्शन, वो है आपका I P. तो I P जो होता है इंटरनेट प्रोटोकॉल, वो आपकी नेटवर्क लेयर पर यूज होता है। तो यहाँ पे option number one is correct, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्टी फर्स्ट की। डॉट नेट फ्रेमवर्क में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प, एक मिनट, मेमोरी प्रबंधन और सिक्योरिटी चेक्स को संभालता है। अगर बात करें डॉट नेट की, तो डॉट नेट फ्रेमवर्क के अंदर इनमें से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो मेमोरी को ऑर्गेनाइज करता है, मेमोरी मैनेजमेंट करता है और सिक्योरिटी चेक्स को मेंटेन करता है? तो यहाँ पे वो है सी एल आर। तो आपको इसको एज it is याद ही करना पड़ेगा, ठीक है। तो C L R is the correct answer. Next is question number thirty two, C hash में निम्न में से कौन सा विकल्प एक्सेस मॉडिफायर नहीं है? तो यहाँ पे सी लैंग्वेज की बात नहीं कर रहे हैं, सी हैश की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो अगर बात करूँ सी प्लस प्लस की या फिर सी हैश की, ठीक है, तो इसमें हमने एक्सेस मॉडिफायर को यूज़ किया है। एक्सेस मॉडिफायर्स, अब ये होते क्या हैं इनको बताऊंगी आपको क्लासेस के अंदर।
तो बेसिकली अगर हम बात करें सी हैश की, तो इसके अंदर प्राइवेट होता है, प्रोटेक्टेड इंटरनल होता है, पब्लिक भी होता है, लेकिन प्रोटेक्टेड एक्सटर्नल नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर थर्ड है वो आपका कोई एक्सेस मॉडिफायर नहीं है। एक्सेस मॉडिफायर बेसिकली ये बताते हैं कि इन सभी के साथ क्रिएट हुए हुए वेरिएबल्स और फंक्शंस आप कहाँ तक एक्सेस कर सकते हो, ठीक है। तो मैं आपको डिस्कस करूँगी ये सब कुछ अपनी थ्योरी क्लास में। अगर बात करूँ सी प्लस प्लस की, तो उसमें होते हैं तीन एक्सेस मॉडिफायर्स, प्राइवेट, पब्लिक और प्रोटेक्टेड, ठीक है। वहाँ पे प्रोटेक्टेड इंटरनल नहीं होता है और यहाँ पे क्या नहीं होता है, प्रोटेक्टेड एक्सटर्नल नहीं होता है, ठीक है। तो आपको ये सब चीज़ें याद करनी पड़ेगी, सब कुछ आपको याद हो जाएगा, टाइम लगेगा लेकिन आपको डेफिनेटली हर चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। तो आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री की। देखते हैं यहाँ पे क्या है। मान ले कि cell A one, A two, B one और बी टू की सामग्री क्रमशः जीरो, जीरो, ए और जीरो है। निम्नलिखित माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल सूत्र का आउटपुट कितना होगा? तो यहाँ पे एक फंक्शन गिवन है, ठीक है, काउंट फंक्शन। तो आपको बताना है कि इसका आंसर क्या होगा। देखो समझ लो, मान लो ये एग्जाम्पल है। आप जानते हो एक्सेल में क्या होता है, आपके सेल्स होते हैं जहाँ पे आप डेटा स्टोर करते हो, और सेल्स कैसे बनते हैं, intersection of rows and column से। तो मान लो ये आपके क्या है, कॉलम है ऐसे, और ये आपकी रोज है, ठीक है। सब जानते हैं कि फर्स्ट जो कॉलम होता है वो स्टार्ट होता है लेटर ए के साथ, फिर B, C, D and so on ऐसे होते हैं, ठीक है। और यहाँ पे फर्स्ट रो आपकी होती है वन से start, one two three four and so on. तो आपका जो ये वाला सेल है ये बनेगा आपका ए वन सेल है ये, ठीक है। ये ए वन सेल है, ये आपका है, एक मिनट, ये आपका है ए वन सेल, फिर आपका ये है ए टू सेल, ये आपका है बी वन सेल और ये आपका है बी टू सेल। तो यहाँ पे इनके अंदर जो डेटा है वो गिवन है हमें। तो कौन सा डेटा देखते हैं, एक बार कलर चेंज करते हैं। देखो यहाँ पे है ज़ीरो, ए वन में ज़ीरो, ए टू में ज़ीरो और बी वन में ए है और बी टू में क्या है, ज़ीरो है। और इसके बाद हमने यहाँ पे यूज़ किया है काउंट फंक्शन का, is equal to count, और यहाँ पे रेंज दी है ए वन से लेकर बी टू तक, ठीक है। मतलब यहाँ से लेके ए वन से लेके बी टू तक पूरी रेंज दी है। फिर हम करेंगे एंटर प्रेस, तो आंसर क्या आएगा, फोर आएगा, वन, ज़ीरो या फिर थ्री। तो यहाँ पे आंसर आएगा थ्री। अब थ्री कैसे आया, देखो जो आपका काउंट फंक्शन है बेसिकली ये क्या करता है, ये काउंट करता है आपके सेल्स को that contain numeric values. समझना एक बार यहाँ पे देखो, न्यूमेरिक वैल्यू मतलब क्या है कि काउंट फंक्शन का इस्तेमाल करके आप सिर्फ और सिर्फ उन सेल्स को काउंट कर सकते हो जिसके अंदर नंबर वाली वैल्यू है। अब चाहे वो ज़ीरो हो, वन हो, टेन हो, थाउजेंड हो, कुछ भी हो, अगर आपके सेल के अंदर टेक्स्ट लिखा हुआ है या वो एम्प्टी है, उसमें कुछ है ही नहीं, खाली है, या उसके अंदर स्ट्रिंग लिखी हुई है, या कोई एरर वाली वैल्यू है, तो वहाँ पे अगर आप काउंट लगाते हो तो आंसर आपका आएगा ज़ीरो, मतलब उन्हें आप काउंट नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो जो काउंट फंक्शन है वो सिर्फ उन्हीं सेल्स को काउंट करता है जिसके अंदर न्यूमेरिकल डेटा होता है। तो यहाँ पे ए वन से लेकर बी टू में सिर्फ ए वन, ए टू और बी टू में न्यूमेरिक वैल्यू ज़ीरो थी, बाकी बी वन में तो ए था, तो इसलिए इसे काउंट नहीं करा गया। तो यहाँ पे आंसर आएगा थ्री, ठीक है, आंसर फोर नहीं आएगा। I hope आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा। तो next is question number thirty four, निम्नलिखित में से कौन कार्य इनपुट डिवाइस का वैध कार्य नहीं है? तो यहाँ पे इनपुट डिवाइस के फंक्शन से आपसे क्वेश्चन पूछा हुआ है। इनपुट डिवाइस फर्स्ट is, यह इनपुट डेटा और निर्देशों को कंप्यूटर स्वीकार्य रूप में परिवर्तित करता है। बिल्कुल ठीक बात है। ये जो आपका इनपुट डिवाइस होता है वो बेसिकली क्या करता है, यूज़र का जो डेटा है जिसे बोलते हैं रॉ डेटा, उसको लेता है एज अ इनपुट और फिर उसे उस पर्टिकुलर फॉर्म में कन्वर्ट करता है जिससे कंप्यूटर उसे एक्सेप्ट कर सके, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट is, यह भंडारण और आगे की प्रक्रिया के लिए भंडारण उपकरणों को इनपुट डेटा और निर्देश भेजता है। बिल्कुल ठीक बात है। बेसिकली क्या करता है इनपुट डिवाइस, क्या करता है, आगे जो आपके डिवाइसेस हैं या फिर जो आपके रिसोर्सेज हैं उसे इंस्ट्रक्शन प्रोवाइड करता है कि इनपुट डेटा वहाँ पे आ गया है तो आपको किस तरीके से इस पर ऑपरेट करना है। नेक्स्ट is, ये भी ठीक है, यह इनपुट डेटा को संसाधित करता है और परिणाम सीधे आउटपुट डिवाइस को भेजता है। ये बिल्कुल गलत बात है। इनपुट डेटा को लेने के बाद डायरेक्टली परिणाम नहीं आते आउटपुट डिवाइस में, बीच में आपका प्रोसेसर भी तो होता है ना जो प्रोसेसिंग करता है। तो आउटपुट डिवाइस का कोई मतलब नहीं है आपके इनपुट डिवाइस के साथ। इनपुट डिवाइस ने डेटा को लिया, कन्वर्ट किया ऐसी फॉर्म में जिसको सी पी यू प्रोसेस कर सके, उसके बाद आपका प्रोसेसर करेगा प्रोसेसिंग और फिर वो आउटपुट डिवाइस को देगा वो डेटा, ठीक है। तो यहाँ पे इनपुट डिवाइस का ये कोई भी काम नहीं होता है। और लास्ट क्या है, यह बाहरी दुनिया के डेटा और निर्देशों को पढ़ता है। ये भी ठीक बात है। जो हमारा आउटर वर्ल्ड है जहाँ पे यूज़र काम करता है वो अपना डेटा और इंस्ट्रक्शंस देता है किसे, इनपुट डिवाइस को, और उसे एक्सेप्ट करके वो आगे प्रोसेसिंग के लिए सेंड करता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर थर्ड आपका गलत था, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव की। तो यहाँ पे एच टी एम एल से क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहा है, देखते हैं क्या है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो एच टी एम एल की फुल फॉर्म क्या होती है, अगर आपको पता है तो कमेंट में सबसे पहले आपको यही बताना है, ठीक है। इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, एच टी एम L की फुल फॉर्म काफ़ी बार मैंने देखा है, ठीक है। तो निम्नलिखित एच टी एम एल कथन में विशेषता एट्रीब्यूट नाम की पहचान करें। काफ़ी आसान सा क्वेश्चन है। देखो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आपको एक स्टेटमेंट दी हुई है, P align is equal to left, फिर फाइनल एग्जामिनेशन और पी टैग को क्लोज करा है। अब पहले एक बात समझ लो, ये जो पी टैग होता है ना, ये आपको यूज़ करना होता है पैराग्राफ को स्टार्ट करने के लिए, ठीक है। पी टैग ये आपका है स्टार्टिंग टैग और ये आपका है क्लोजिंग टैग, ठीक है। स्टार्ट करने के लिए पैराग्राफ को पी टैग का इस्तेमाल करते हैं और क्लोज करने के लिए आप फॉरवर्ड स्लैश पी का इस्तेमाल करोगे, ठीक है। अब यहाँ पे P align is equal to left, तो क्वेश्चन में आपसे पूछा है कि इस पर्टिकुलर कथन में, मतलब इस स्टेटमेंट के अंदर यहाँ पे एट्रीब्यूट कौन सा है, इसमें से एट्रीब्यूट कौन सा है। लेफ्ट एट्रीब्यूट है, P and closing P attribute है, अलाइन एट्रीब्यूट है, या फिर फाइनल एग्जामिनेशन एट्रीब्यूट है। देखो यहाँ पे जो लेफ्ट है ना, ये क्या है, ये तो आपकी वैल्यू है। जो आपका पी टैग है और आपका क्लोजिंग पी टैग है, ये तो आपका टैग्स है, एच टी एम L tags. क्या है ये, एच टी एम एल के टैग्स हैं। अलाइन आपका एक एट्रीब्यूट होता है, एट्रीब्यूट को आप मान सकते हो एक प्रॉपर्टी, ठीक है। और फाइनल एग्जामिनेशन तो आपका टेक्स्ट है, टेक्स्ट बोलो या फिर कंटेंट बोलो, जिस पे आपको अलाइनमेंट लगानी है, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली हुआ क्या है, आपने पी टैग को खोला, मतलब आप एक पैराग्राफ लिखना चाहते हो और फिर आपने अलाइन एट्रीब्यूट का इस्तेमाल किया और इसकी वैल्यू लेफ्ट कर दी, मतलब जो आपका पैराग्राफ होगा, देखो मान लो ये आपका क्या है, पेज है, ये आपका वेब पेज है इस टाइप से। यहाँ पे आपने फाइनल एग्जामिनेशन को लिखना है पैराग्राफ में, लेकिन उसको अलाइनमेंट देनी है लेफ्ट, तो मतलब आपका जो फाइनल एग्जामिनेशन है वो कुछ इस टाइप से ऐसे लिख के आएगा, फाइनल एग्जामिनेशन आपके वेब ब्राउज़र पे, क्योंकि मैंने यहाँ पे अलाइनमेंट उसको लेफ्ट दिया। अगर मैं राइट देती तो ये यहाँ पे लिखा हुआ आता ऐसे फाइनल एग्जामिनेशन, ठीक है, समझ लो ऐसे। तो अलाइन एट्रीब्यूट का इस्तेमाल करके आप क्या कर सकते हो, अपने टेक्स्ट की अलाइनमेंट, उसकी पोजीशन क्या होगी वेब पेज पे, इसको सेट कर सकते हो। तो यहाँ पे जो अलाइन है आपका, ये एक एट्रीब्यूट है, ये एक क्या है, प्रॉपर्टी है जो आप पैराग्राफ पे सेट कर रहे हो। I hope आपको यहाँ पे समझ में आया। और जो लेफ्ट है आपको डबल कोट्स के अंदर वैल्यू को लिखना पड़ता है और डबल कोट्स के अंदर आप यहाँ पे लेफ्ट या राइट दे सकते हो। क्लियर हो गया।
Next is question number thirty six, निम्नलिखित में से कौन सी मल्टीमीडिया पाठ आधारित विशेषताएं पाठ दस्तावेजों तक पहुंचने के लिए फुटनोट और क्रॉस रेफरेंस की अवधारणा सामान्यीकरण करती है? मतलब क्या है यहाँ पे, इनमें से किसका यूज़ करके आप फुटनोट या क्रॉस रेफरेंस को यूज़ करते हो और डायरेक्टली आप किसी भी डॉक्यूमेंट पे पहुंच जाते हो। तो इसके लिए हम यूज़ करते हैं हाइपर टेक्स्ट का। हाइपर टेक्स्ट बेसिकली होता क्या है पहले ये समझ लो। हाइपर टेक्स्ट का मतलब क्या है, एक ऐसा टेक्स्ट जिस पे अगर आप क्लिक करो तो वो आपको किसी और वेब पेज पर ले जाए, मतलब किसी और H T M L document पे ले जाए। ऐसा कैसे पॉसिबल है? ऐसा पॉसिबल है आपके हाइपर लिंक से। तो जिस भी टेक्स्ट पे आपने हाइपर लिंक लगा दिया है उस पर क्लिक करते ही आप नेक्स्ट वाले वेब पेज पे रीडायरेक्ट कर दिए जाओगे। इसे बोलते हैं हाइपर टेक्स्ट, ठीक है। हाइपर टेक्स्ट क्या होता है, हाइपर मीडिया क्या होता है, ये सब डिस्कस करेंगे अपनी क्लासेस के अंदर। तो यहाँ पे इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर थर्ड, ठीक है। तो फुट नोट और क्रॉस रेफरेंस में आप हाइपर टेक्स्ट का इस्तेमाल कर सकते हो और जैसे जैसे आप उस टेक्स्ट पे क्लिक करोगे आप अलग से न्यू डॉक्यूमेंट पे पहुंच जाओगे, ठीक है। Next is question number thirty seven, C भाषा में निम्नलिखित एरे घोषणाओं पर विचार करें। तो यहाँ पे आपको दो स्टेटमेंट दी है, ये आपकी है एरे डिक्लेरेशन। आपको यहाँ पे क्या बताना है, देखो एरे डिक्लेरेशन आपको यहाँ पे गिवन है। अच्छा क्वेश्चन है ये, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये भी। तो यहाँ पे प्रिंट स्टेटमेंट की आउटपुट कितनी होगी, तो आपको यहाँ पे प्रिंट स्टेटमेंट की आउटपुट बतानी है, क्या आंसर आएगा, ठीक है। तो देखो यहाँ पे एक मिनट क्या है, लास्ट क्लास में हमने क्या किया था, आपको बताया था कि एरे क्या होता है, किस तरीके से एरे को डिक्लेयर करते हैं, क्या सिंटेक्स होता है उसका। तो यहाँ पे जो आपका एरे वन है, ये आपका क्या है, एरे वन। तो यहाँ पे इसका जो साइज़ है, आपको बताया था कि साइज़ को हम बताते हैं स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर। साइज़ यहाँ पे मेंशन नहीं है, लेकिन यहाँ पे करली ब्रेसेस के अंदर दो एलिमेंट्स गिवन है टू कॉमा थ्री, मतलब बाय डिफ़ॉल्ट इसका साइज़ क्या हो जाएगा, टू कंसीडर करा जाएगा। अगर आपने यहाँ पे साइज़ नहीं बताया है और आपने यहाँ पे एलिमेंट्स डिक्लेयर कर दिए हैं, it means आपका जो साइज़ है एरे का वो टू हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मेमोरी के अंदर आपको टू क्या मिल जाएंगे, स्पेस मिल जाएंगे, टू लोकेशंस आपको असाइन कर दी जाएगी और इसके अंदर टू आ गया, इसके अंदर क्या आ गया, थ्री आ गया। लेकिन इनका इंडेक्स क्या होगा, जीरो इंडेक्स और वन इंडेक्स, ठीक है। अगर बात करूं एरे टू की, तो एरे टू में क्या होगा, एरे टू यहाँ पे इसका जो साइज है वो यहाँ पे आपने थ्री दिया हुआ है, लेकिन यहाँ पे जो एलिमेंट है आपका वो क्या है, सिर्फ और सिर्फ नाइन ही है, ठीक है, एक ही एलिमेंट है। तो यहाँ पे ऐसे हो जाएगा, आपको मेमोरी में तीन स्पेस मिल जाएंगे, ज़ीरो, वन और टू, लेकिन जो आपका एलिमेंट नाइन है वो सिर्फ आपका फर्स्ट लोकेशन पे आएगा, बाकी जगह क्या आएगा, ज़ीरो आ जाएगा बाय डिफ़ॉल्ट, ठीक है। बाकी जगह बाय डिफ़ॉल्ट क्या आएगा, ज़ीरो आ जाएगा। क्लियर हो गया।
अब देखो यहाँ पे प्रिंट एफ स्टेटमेंट में क्या गिवन है, print F percentage D percentage D. मैंने बताया था आपको पहले भी प्रीवियस क्लास के अंदर कि परसेंटेज डी हम इंटीजर के लिए यूज़ करते हैं। ये होते हैं आपके क्या, फॉर्मेट स्पेसिफायर, ये आपके होते हैं फॉर्मेट स्पेसिफायर, ठीक है। तो अलग अलग डेटा टाइप्स के लिए आपको अलग अलग क्या करने पड़ते हैं, फॉर्मेट स्पेसिफायर्स का यूज़ करना होता है। तो क्योंकि हमारा जो एरे है वो इंट टाइप का है तो यहाँ पे परसेंटेज डी का इस्तेमाल किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे एरे वन और यहाँ पे क्या है, स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर वन है, मतलब एरे वन में फर्स्ट इंडेक्स पे रखी हुई वैल्यू, तो एरे वन के अंदर फर्स्ट इंडेक्स पे रखी हुई वैल्यू कौन सी है, थ्री है। तो यहाँ पे फर्स्ट वाले परसेंटेज डी का आंसर क्या आएगा आपका, ये वाला वैल्यू आएगी। तो एरे वन वन पे क्या रखा हुआ है, थ्री, तो थ्री यहाँ पर आंसर आ गया, ठीक है। अब थ्री दोनों में है। इसके बाद यहाँ पे है सेकंड परसेंटेज डी, यहाँ पे क्या वैल्यू आएगी, टू एरे टू। अब देखो अगर आप चाहो ना तो ऐसे भी लिख सकते हो, जो एरे वन है उसको आप अंदर लिख दो ऐसे और यहाँ वन लिख दो, तो ये भी आपका वैलिड है, ये भी वैलिड है और ये भी वैलिड है, ठीक है। ऐसे आप कर सकते हो, कोई गलत यहाँ पे नहीं हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे है टू, मतलब सेकंड इंडेक्स जो है आपका एरे टू का, सेकंड इंडेक्स आपके एरे टू का, उसकी क्या वैल्यू है। तो यहाँ पे सेकंड इंडेक्स जो है आपके एरे टू का वो क्या है आपका ज़ीरो है, क्या है, ज़ीरो। तो यहाँ पे इसका आंसर ज़ीरो आ जाएगा। यहाँ पे नाइन मत करके आना, because जो नाइन है ना आपका वो आपका ज़ीरोथ इंडेक्स है, सेकंड इंडेक्स नहीं है वो, ठीक है। अगर यहाँ पे ये लिखा होता है ज़ीरो एरे टू, तो यहाँ पे इसका आंसर नाइन आता, ठीक है। तो आप इंडेक्स को स्क्वायर ब्रैकेट के बाहर भी लिख सकते हो और अंदर भी लिख सकते हो, दोनों ही आपके ठीक सिंटेक्स होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इसका आंसर बनेगा three comma zero. I hope आपको यहाँ पे कुछ क्लैरिटी मिली होगी। अगर समझ नहीं आया है तो टेंशन नहीं लेना है, जब पढ़ाऊंगी इसी लैंग्वेज तो डिस्कस करेंगे एरेज को और किस तरीके से आप डिक्लेरेशन करते हो, कैसे एक्सेस करते हो, सब कुछ बताऊंगी, ट्रावर्सिंग कैसे करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट is question number है आपका थर्टी एट। इंटरनेट सुरक्षा मतलब इंटरनेट सिक्योरिटी के संबंध में एस एस एल का पूर्ण रूप डैश है और यह डैश लेयर पर सुरक्षा प्रदान करता है। काफ़ी अच्छा ये क्वेश्चन है। एस एस एल आप देखते होंगे कि एच टी टी पी एक प्रोटोकॉल था, बाद में आपको H T T P S भी दिखने लगा। अब यहाँ पे जो एस है ना, ये बेसिकली क्या है, इसकी फुल फॉर्म होती है सिक्योर। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि H T T P S के अंदर एस की फुल फॉर्म क्या है, सिक्योर है। तो ये सिक्योर आया कैसे? ये जब एस एस एल लेयर को इम्प्लीमेंट कर दिया गया तो इसको यहाँ पे सिक्योरिटी मिल गई, ठीक है। तो यहाँ पे आपसे एस एस एल लेयर की ही फुल फॉर्म पूछी हुई है, तो इसकी फुल फॉर्म होती है सिक्योर सॉकेट लेयर, ठीक है। Secure socket layer is the full form of S S L. एक चीज़ और, यहाँ पे आपको इसकी फुल फॉर्म भी बतानी है और साथ में ये बताना है ये किस लेयर पर सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है।
तो ये अपनी सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है ट्रांसपोर्ट लेयर पे, एप्लीकेशन लेयर पे नहीं करता, ठीक है, ट्रांसपोर्ट लेयर पे। तो कई बार बच्चे क्या होते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं because वो सोचते हैं कि एच टी टी पी तो एप्लीकेशन लेयर का प्रोटोकॉल है तो एस एस एल भी आपका एप्लीकेशन लेयर पर ही यूज़ होगा। नहीं, ऐसा नहीं होता है। एस एस एल आपका ट्रांसपोर्ट लेयर पर सुरक्षा देता है आपको, ठीक है। तो यहाँ पे option number third is correct. अगर कोई डाउट है इसके अंदर तो आप पूछ लेना, ठीक है। तो इसकी फुल फॉर्म प्लस एक ही लेयर पे काम करता है, दोनों आपको याद करनी पड़ेगी। Next is question number thirty nine. Default रूप से माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल दो हज़ार सोलह वर्कबुक में डैश वर्कशीट होती है। अगर बात करें माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल दो हज़ार सोलह की तो उसमें बाय डिफ़ॉल्ट कितनी वर्कशीट होती है? तो इसके अंदर बाय डिफ़ॉल्ट एक ही वर्कशीट होती है, ठीक है, एक ही वर्कशीट होती है आपकी माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल दो हज़ार सोलह में, ठीक है। Next is question number forty. Which of the following terms best describes the process of interconnecting two or more networks to form a single large network? देखो यहाँ पे क्या बोला है, अगर आप दो या दो से ज़्यादा नेटवर्क्स को आपस में इंटरकनेक्ट कर दो एक बहुत बड़ा लार्ज नेटवर्क बनाने के लिए, तो उसे क्या बोलते हैं? मर्जिंग बोलते हैं, इंट्रानेट बोलते हैं, वर्चुअलाइजेशन बोलते हैं या फिर इंटरनेटवर्किंग बोलते हैं। तो उसे बोलते हैं इंटरनेटवर्किंग, ठीक है। मतलब आपने अलग अलग नेटवर्क्स को जोड़कर एक बड़ा नेटवर्क क्रिएट कर दिया, इसे बोलते हैं इंटरनेटवर्क, ठीक है। अब यहाँ पे ना कुछ टर्म्स होती है, एक तो होती है आपकी इंटरनेट, एक होती है इंट्रानेट, एक होती है एक्स्ट्रानेट। तो इन टर्म्स में क्या क्या डिफरेंस है ये पढ़ेंगे अपनी थ्योरी क्लास में, ठीक है। इंट्रानेट कैसे डिफरेंट है एक्स्ट्रानेट से और एक्स्ट्रानेट कैसे डिफरेंट है आपके इंटरनेट से, ये सब क्या होता है डिस्कस करेंगे थ्योरी वाली क्लासेस के अंदर, जो हम कल से स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। तो टॉपिक वाइज क्लास करते जाएंगे और साथ में उनके साथ उनके क्वेश्चंस भी करते जाएंगे, ठीक है। और टोटल अगर बात करें तो चालीस क्वेश्चन कवर कर लिए हैं। तो अगर आपको क्लास पसंद आ रही है, जो मैं एक्सप्लेनेशन दे रही हूँ वो समझ में आ रहा है, तो लाइक कर दो सभी और शेयर भी कर दो अपने सारे दोस्तों के साथ। और अगर आप न्यू हो तो सब्सक्राइब कर लो Learner Sarthi यूट्यूब चैनल को, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर इकतालीस की। एक मिनट, इतना काफ़ी है। हम्म देखो, मान ले कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल वर्कशीट के सेल ए वन से ए फाइव तक की सामग्री क्रमश one two three four five है और शेष सेल रिक्त है, मतलब एम्प्टी है। ए वन से ए फाइव का चयन और ऑटो सम बटन पर क्लिक करने से डैश सेल में पंद्रह प्रदर्शित होगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, देखो क्या है।
यहाँ पे हमने डिस्कस किया था अभी किस तरीके से आपके सेल्स होते हैं, कॉलम होती है और रोज होते हैं। तो एक बार फिर से कंसिडर करते हैं। देखो यहाँ पे ये आपके क्या है, कॉलम्स हो गए, ये आपकी रोज हो गई, ठीक है। और यहाँ पे एक और बना लेते हैं, इतनी काफ़ी है हमारे लिए, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ये आपका है ए वाला कॉलम, ये बी है and C and so on. यहाँ पे ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है, ये फाइव है, ये सिक्स है। तो ये आपका ए वन है, ये A two, A three, A four, A five और ए सिक्स, ठीक है। अब यहाँ पे ए वन से लेके ए फाइव की वैल्यूज़ गिवन है। क्या क्या है वैल्यूज़, एक मिनट कलर चेंज करते हैं पेन का। तो वैल्यू है आपकी one, two, three, four, five. अगर आपने क्या किया है, ए वन से लेके ए फाइव को कर दिया सेलेक्ट, और सेलेक्ट करने के बाद ऑटो सम पे क्लिक कर दिया है, तो ऑटो सम पे जैसे ही क्लिक कर दोगे तो इसके नीचे जो आपने सेलेक्ट किया है ना, इसके नीचे वाला जो भी सेल है उसके अंदर इसका आंसर आ जाएगा इनको ऐड करके, ठीक है। तो ऑटो सम मतलब ऑटोमेटिक सम आ गया। तो वो सम आता कहाँ है, जहाँ भी आपने सिलेक्शन करी है ना उसके जस्ट नीचे वाले सेल में आएगा। तो यहाँ पे ए सिक्स के अंदर आपका आंसर आएगा, और आंसर कितना आएगा, इनको ऐड कर लो, वन और टू थ्री, थ्री और थ्री कितना सिक्स, सिक्स और four ten, ten plus five fifteen. तो यहाँ पे फिफ्टीन आपको दिखाई देगा ए सिक्स सेल में। तो आपसे पूछा है इस क्वेश्चन में कि ए वन से ए फाइव का चयन और ऑटो सम बटन पे क्लिक करने से डैश सेल में फिफ्टीन दिखाई देगा, किसमें, ए सिक्स में, ठीक है। तो I hope आपको यहाँ पे समझ में आया, मैंने आपको प्रैक्टिकल एग्जाम्पल देके समझा दिया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और बात करेंगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू की। वह प्रक्रिया जिसके माध्यम से एक वेक्टर छवि को बिटमैप छवि में परिवर्तित किया जाता है उसे क्या कहते हैं। तो ये वाला जो क्वेश्चन है आपका, ये आपका मल्टीमीडिया से आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पे। एक मिनट, तो यहाँ आपसे पूछा है वो प्रोसेस जिसका इस्तेमाल करके आप वेक्टर इमेजेस को, वेक्टर इमेजेस जो होती है ना वो आपकी शेप से बनती हैं, वेक्टर इमेजेस, और जो आपकी होती हैं बिटमैप इमेजेस, बिटमैप इमेजेस उसके अंदर आप पिक्सल्स और डॉट्स का इस्तेमाल करते हो, ठीक है, बिटमैप इमेजेस, या फिर आप इसे एक और नाम से बोल सकते हो रास्टर इमेजेस, ठीक है, दोनों का सेम ही मतलब होता है, दो नाम है इसके, रास्टर इमेजेस।
तो यहाँ पे जो ये वाली इमेज होती है, यहाँ पे ई भी आएगा, ये आपकी होती है पिक्सल्स से बनी हुई, ठीक है। तो यहाँ पे पूछा है वो प्रोसेस जिसके हेल्प से आप वेक्टर इमेजेस को कन्वर्ट कर सकते हो बिटमैप इमेजेस के अंदर, तो उसे बोलते हैं रास्टराइजेशन। क्या बोलते हैं? रास्टराइजेशन। नाम से ही क्लियर है कि वेक्टर इमेज को रास्टर इमेज में कन्वर्ट करने के लिए रास्टराइजेशन करना पड़ता है, ठीक है। तो यहीं से ये नाम आया है। तो यहाँ पे option number C is correct. जब मल्टीमीडिया डिस्कस करेंगे तब पढ़ेंगे क्या होता है रास्टराइजेशन, वेक्टर इमेजेस और बिटमैप इमेजेस में क्या डिफरेंस है, बहुत सारे क्वेश्चंस यहाँ से बन जाते हैं, ठीक है। Next is question number forty third, V B dot net में डैश एक रूपांतरण श्रेणी है जिसमें डेटा हानि या गलत परिणामों की कोई संभावना नहीं होती। मतलब यहाँ पे डेटा गलत भी नहीं होता और डेटा यहाँ पे लॉस भी नहीं होता, नो डेटा लॉस और रॉन्ग, ठीक है। यहाँ पे चांसेस बहुत ही कम है, मतलब होता ही नहीं है बिल्कुल भी, ठीक है। तो यहाँ पे इसका आंसर क्या होगा, यह है व्यापक रूपांतरण या फिर हायरार्किकल रूपांतरण या फिर डेप्थ रूपांतरण या फिर इसे बोलते हैं हाइब्रिड रूपांतरण, और इसे बोलते हैं कॉम्प्रिहेंसिव कॉम्प्रिहेंसिव कन्वर्जन, ठीक है, कॉम्प्रिहेंसिव कन्वर्जन। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर वन करेक्ट होगा। यहाँ पे कॉम्प्रिहेंसिव कन्वर्जन के अंदर कोई भी डेटा का लॉस या फिर गलत रिजल्ट जो होते हैं आपके, रॉन्ग रिजल्ट्स, उसका कोई भी यहाँ पे चांसेस नहीं होता है, ठीक है। तो option number first is correct. Next is question number forty four, निम्नलिखित सी भाषा अभिव्यक्ति का मान कितना होगा जिसमें x एक इंटीजर वेरिएबल है जिसका मान फोर है। मतलब आपने ऊपर x को इंटीजर वेरिएबल क्या कर रखा है, डिक्लेयर कर रखा है और इसकी वैल्यू फोर डाली हुई है। इसके बाद आपने ये स्टेटमेंट लिखी x minus five question mark fifteen colon twenty five. अब यहाँ पे इसका मतलब समझते हैं पहले। देखो यहाँ पे हमने यूज़ किया है ये वाला ऑपरेटर क्वेश्चन मार्क और कॉलन, कॉलन है ये। इसे क्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं, इसका नाम होता है क्या, कंडीशनल ऑपरेटर। क्या बोलते हैं इसे, कंडीशनल ऑपरेटर। और इसे एक नाम और बुलाते हैं, एक नाम से, वो है आपका टर्नरी ऑपरेटर, टर्नरी ऑपरेटर। अब यहाँ पे हम समझेंगे कि इसको टर्नरी ऑपरेटर क्यों बोलते हैं, because ये तीन ऑपरेंड लेता है, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, ठीक है।
यहाँ पे जो आपका फर्स्ट ऑपरेटर होता है ना, वो आपकी कंडीशन होती है। मतलब अगर ये कंडीशन जो है ये अगर ट्रू आएगी, कंडीशन हमने लगाई यहाँ पर, ये अगर ट्रू आई तो आंसर आपका ये आएगा कंडीशन ट्रू होने पर। लेकिन अगर कंडीशन हो गई फॉल्स तो आंसर आपका ये आएगा। इस तरीके से काम करता है कंडीशनल या फिर टर्नरी ऑपरेटर। तो यहाँ पे x minus five अगर ट्रू है तो फिफ्टीन आंसर आएगा, अगर फॉल्स है तो आंसर ट्वेंटी फाइव आएगा। अब ये ट्रू और फॉल्स कैसे कैलकुलेट होगा, देखो यहाँ पे आप जानते हो कि x की वैल्यू क्या है, फोर है, तो फोर माइनस फाइव करेंगे तो आंसर आपका कितना आएगा, माइनस वन आएगा। तो अगर आपके पास कैलकुलेट करने के बाद आपका जो लॉजिक है उसको लगाने के बाद आंसर अगर नॉन ज़ीरो आ रहा है, मतलब ज़ीरो के अलावा कुछ भी आ रहा है, माइनस वन आए, माइनस टू आए, हंड्रेड आए, सिक्स हंड्रेड आए, कुछ भी आए, नॉन ज़ीरो वैल्यू अगर आ रही है, ज़ीरो के अलावा कुछ भी आ रहा है नॉन ज़ीरो वैल्यू, तो उसको आप ट्रू मानोगे, मतलब वो आपका ट्रू हो गया है। जो कंडीशन आपने यहाँ पे लगाई थी अगर उसे एवेल्युएट करने पे आंसर नॉन ज़ीरो आ रहा है, ज़ीरो के अलावा कुछ और आ रहा है, तो वहाँ पे कंडीशन आपकी ट्रू हो जाएगी और ट्रू के केस में आपका जो सेकंड ऑपरेंट पे लिखा हुआ नंबर है वो आपका रिप्रेजेंट होगा। तो यहाँ पे फिफ्टीन आपका इसका आंसर बन जाएगा। ठीक है, आई समझ। अब मान लो अगर क्या होता कि जो आपकी x की वैल्यू है वो फाइव होती, फाइव होती है अगर यहाँ पे फाइव होती है अगर x की वैल्यू, तो यहाँ पे फाइव माइनस फाइव होता ज़ीरो। इस केस में आपका आंसर ज़ीरो आ गया, तो यहाँ पे आपकी जो कंडीशन है वो फॉल्स हो गई, तो आंसर आपका आता ट्वेंटी फाइव। ठीक है, आपका आंसर या तो सेकंड वाला आएगा या फिर थर्ड वाला आएगा, मतलब या तो सेकंड ऑपरेंट का आंसर होगा वो आएगा या फिर थर्ड ऑपरेंट वाला आंसर आएगा। तो फिर या तो फिफ्टीन आएगा वो ट्वेंटी फाइव आएगा, लेकिन कब आएगा कंडीशन पे डिपेंड करता है। कंडीशन अगर ट्रू है तो सेकंड ऑपरेंट जो है वो आंसर आएगा, और अगर कंडीशन फॉल्स है तो आपका थर्ड जो ऑपरेंट है वो आंसर आएगा। ठीक है, तो यहाँ पे माइनस वन आंसर आया, मतलब नॉन जीरो आंसर आया, तो आपका फिफ्टीन इसका आंसर हो गया। क्लियर हो गया। आगे अपनी क्लास में काफ़ी सारे क्वेश्चन डिस्कस करने करेंगे हम टर्नरी ऑपरेटर पर। ठीक है, next is question number forty five. C hash में निम्न में से किस क्लास का उपयोग प्रोग्रामिंग द्वारा आपके सिस्टम की फाइलों पर निगरानी रखने के लिए किया जाता है? ठीक है, तो सी हैश की बात कर रहे हैं। सी हैश में क्या होता है, ऐसी कौन सी आपकी क्या है क्लास है जिसका इस्तेमाल करके आपके सिस्टम की फाइल्स को मॉनिटर करते हैं, देखते हैं कि आपके सिस्टम की फाइल्स में क्या क्या डेटा रखा हुआ है। तो इसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं फाइल सिस्टम वॉचर क्लास का। फाइल सिस्टम को वॉच करने के लिए फाइल सिस्टम वॉचर क्लास। तो यहाँ पे option number first is correct, आपको इसे एज it is याद करना पड़ेगा। Next is question number forty six, which of the following set of words best describe the characteristics of the primary storage device like RAM. आप जानते हो रैम क्या होता है, आपका प्राइमरी स्टोरेज डिवाइस होता है।
तो यहाँ पे इन चार ऑप्शन में से ऐसा कौन सा ऑप्शन है जो करेक्ट सेट ऑफ वर्ड्स हैं जो आपकी रैम की करेक्टरिस्टिक्स को एक्सप्लेन कर रहे हैं? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल ठीक है। ये एक्सपेंसिव होती है, ये होती है वॉलेटाइल और ये होती है फास्ट एक्सेस। अब यहाँ पे एक्सपेंसिव आप समझते हो मतलब महंगी, आप जानते हो कि रैम जो होती है आपकी हार्ड डिस्क से महंगी होती है, ठीक है। इसके बाद फास्ट एक्सेस भी होता है, ठीक है, जो कि सबसे पहले जो भी आपका प्रोग्राम है, डेटा है, वो कहाँ पे आता है, वो आपकी रैम में आता है, उसी के बाद सी पी यू उसे प्रोसेस करना स्टार्ट करता है। तो यहाँ पे फास्ट एक्सेस डेफिनेटली है। अब यहाँ पे एक टर्म है वॉलेटाइल, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि अगर आपकी जो पावर है वो अगर ऑफ हो गई, पावर ऑफ, जो आपने अपने कंप्यूटर को पावर दी है, सप्लाई दी है, वो अगर ऑफ हो जाती है, मान लो आपके यहाँ लाइट चली जाती है, कुछ भी ऐसा रीज़न है जिसकी वजह से आपका कंप्यूटर ऑफ हो गया, जो पावर है वो हट गई, तो उस केस में जो भी डेटा रैम में था वो सब आपका क्या हो जाएगा, लॉस हो जाएगा। तो डेटा वहाँ पे आपका लॉस हो जाएगा, ठीक है। आप अगर दोबारा खोलोगे कंप्यूटर को तो आपको वहाँ पे कुछ भी नहीं मिलेगा, सारे प्रोग्राम्स आपके बंद हो जाएंगे। तो इसका मतलब होता है वॉलेटाइल, मतलब जो भी अभी रनिंग में है अगर पावर ऑफ हो गया तो वो सब हट जाएगा, उसे बोलते हैं वॉलेटाइल। अगर बात करो रोम की तो उसे बोलते हैं नॉन वॉलेटाइल, because रोम के अंदर रखा हुआ डेटा कभी भी गायब नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ पे option number C is absolutely correct. Next is question number forty seven, C hash में बॉक्सिंग के संबंध से निम्न में से कौन सा विकल्प सही है? तो यहाँ पे बात कर रहे हैं बॉक्सिंग की। देखो जो बॉक्सिंग होता है ना, ये एक प्रोसेस है जिसका इस्तेमाल करके आप किसी भी टाइप को, कैर, इंट एक्सेट्रा, इन सारे टाइप को आप कन्वर्ट कर सकते हो किसी रेफरेंस टाइप ऑब्जेक्ट के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे जो इसका आंसर है वो बनता है ऑप्शन नंबर फर्स्ट। यह मान प्रकार को संदर्भ प्रकार में परिवर्तित करता है, मतलब आपके डेटा टाइप्स को, इंट, कैर जो आपके टाइप्स होते हैं डेटा के, उन्हें कन्वर्ट कर देता है किसी रेफरेंस टाइप ऑब्जेक्ट के अंदर, ठीक है। तो इसे भी डिस्कस करेंगे अपनी क्लासेस के अंदर, मतलब किसी ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट करना है आपको तो इसके लिए बॉक्सिंग का इस्तेमाल करते हैं सी हैश में, और ये एक इम्प्लिसिट टाइप ऑफ कन्वर्जन कहलाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तालीस की। H T M L table के टी डी और क्लोजिंग टी डी टैग के बीच में तत्व डिफॉल्ट रूप से डैश होते हैं। तो यहाँ पे आप बात कर रहे हैं किसके बारे में, H T M L table tag के बारे में, ठीक है, टेबल टैग के बारे में।
देखो एच टी एम एल में हम टेबल क्रिएट करने के लिए टेबल टैग का इस्तेमाल करते हैं और यहाँ पे बात हो रही है टी डी टैग की। तो टी डी टैग जो होता है ना, वो इस्तेमाल हम करते हैं टेबल में डेटा ऐड करने के लिए या फिर कंटेंट ऐड करने के लिए। टेबल डेटा के लिए इस्तेमाल करते हैं टी डी टैग का। तो मान लो अगर मैंने लिखा टी डी और यहाँ लिख दिया कॉफ़ी, मान लो कॉफ़ी लिख दिया और इसके बाद इसे मैंने क्लोज कर दिया, तो जो मेरा ये जो टेक्स्ट है ना, ये जो कंटेंट है कॉफ़ी, ये बाय डिफ़ॉल्ट कैसा होगा? बाय डिफ़ॉल्ट ये कैसा होगा? लेफ्ट अलाइंड होगा और क्या होगा? रेगुलर होगा। तो बाएं तरफ होगा और संरेखित होगा, मतलब लेफ्ट अलाइंड होगा। जो मेरा टेक्स्ट कॉफ़ी है ये लेफ्ट अलाइंड होगा और इसके साथ रेगुलर होगा, बोल्ड इटैलिक नहीं होगा, ये रेगुलर होगा, ठीक है। तो यहाँ पे टी डी टैग के अंदर रखा हुआ जो कंटेंट होता है वो बाय डिफ़ॉल्ट लेफ्ट अलाइंड और रेगुलर होता है। तो यहाँ पे option number B is correct. Next is question number forty nine, C भाषा के संबंध में कौन सा कथन सही है? फर्स्ट is सी में यूनियन एक ही मेमोरी स्थान पर विभिन्न प्रकार के डेटा स्टोर करने देता है। ये बिल्कुल ठीक स्टेटमेंट है। हमने प्रीवियस क्लास में डिस्कस किया था यूनियन डेटा टाइप के बारे में। उसमें क्या होता है, जिस भी टाइप की साइज सबसे बड़ी होती है उसी को हम यूनियन टाइप का साइज कंसिडर करते हैं, ठीक है। तो बेसिकली एक ही मेमोरी साइज होता है जिसके अंदर सारे टाइप को आप स्टोर कर सकते हो। तो ये बिल्कुल ट्रू स्टेटमेंट है। नेक्स्ट is सी में यूनियन में कई सदस्य या मेंबर हो सकते हैं, लेकिन किसी एक समय पर केवल एक ही सदस्य में कोई मान हो सकता है। ये बिल्कुल ठीक स्टेटमेंट है। यूनियन के अंदर कई सारे मेंबर्स हो सकते हैं, लेकिन एक टाइम पर सिर्फ एक ही मेंबर के अंदर वैल्यू असाइन करी जाएगी, because एक टाइम पे सिर्फ उसी को मेमोरी साइज एलोकेट होता है, ठीक है। तो हम डिस्कस करेंगे थ्योरी क्लास में भी what is the difference between structure and union, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है, ठीक है। एंड लास्ट is union शब्द सी भाषा में एक ऑपरेटर है, तो यहाँ पे ये एक रॉन्ग स्टेटमेंट है। यूनियन शब्द सी भाषा में ऑपरेटर नहीं है, कीवर्ड है। क्या है? एक कीवर्ड है यूनियन, ठीक है। तो ये आपका एक रॉन्ग स्टेटमेंट है। तो यहाँ पे option number first and second is correct, ठीक है। Next is question number fifty, जो आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन है, देखते हैं क्या है। माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट दो हज़ार सोलह में निम्नलिखित में से कौन एक वैध मास्टर व्यू विकल्प नहीं है? तो मास्टर व्यू ऑप्शन यहाँ पे कौन सा वैलिड नहीं है? नोट्स मास्टर होता है, आउटलाइन मास्टर नहीं होता है, स्लाइड मास्टर होता है और हैंडआउट मास्टर भी होता है, ठीक है। आउटलाइन आपका एक व्यू होता है लेकिन आउटलाइन मास्टर नहीं होता है पावर पॉइंट के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे इसका आंसर बनता है option number second.
तो हमने टोटल पचास क्वेश्चन कवर कर लिए पार्ट वन Computer Knowledge के फॉर Assistant Accountant पेपर। तो अगर आपको यहाँ पे किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट है तो आप पूछ सकते हो कमेंट सेक्शन के अंदर। और नेक्स्ट क्लास मतलब कल से हम डिस्कस करेंगे आपके थ्योरी क्लासेस के अंदर टॉपिक वाइज अलग अलग टॉपिक को और उसके बाद उसके क्वेश्चंस को भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। अब मेरे पास ऐसा एक पेपर और है जिसे मैं डिस्कस कराऊंगी नेक्स्ट वीक, ठीक है। नेक्स्ट वीक हम फिर से डिस्कस करेंगे प्रीवियस ईयर पेपर, ताकि आपको आइडिया मिल सके कि कौन कौन से टॉपिक्स इंपॉर्टेंट हैं और किस टाइप से आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो अगर आपको क्लास अच्छी लगी तो लाइक करना मत भूलना और सभी अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दो और सब्सक्राइब कर लो Learner Sarthi यूट्यूब चैनल को, ठीक है। और कोई भी डाउट हो किसी बात को लेकर, अगर Olevel प्रोजेक्ट के रिगार्डिंग कोई डाउट है तो वो भी आप पूछ सकते हो इन the comment section, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Till then thank you so much and all the best to all of you.